Hello friends, myself Priya Saini और मैं आप सभी का अपने चैनल जर्नी ऑफ एम में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। गाइस, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि आपको मेरे चैनल पर सभी important essay, poem and slogan time से पहले ही प्रोवाइड करा दिए जाते हैं। तो ऐसे ही आज एक इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। तो गाइस, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज ये important topic, where do I see my country in 2047। तो मैं अपनी कंट्री को कहाँ देखना चाहती हूँ 2047 तक। मतलब सबसे पहले टॉपिक को समझिए कि 2047 तक मेरी कंट्री में ऐसा क्या-क्या हो जो सबसे फैबुलस हो, जो सबसे अच्छा हो, तो मैं अपनी कंट्री को कहाँ देखना चाहती हूँ। तो स्टार्टिंग हम इस तरीके से करेंगे। Our beloved country India will achieve 100 years of independence from the Britishers in the year 2047। तो जैसे कि हम सभी जानते हैं कि हमारा जो कंट्री है वो कब, अ, फ्रीडम, मतलब कब वो आज़ाद हुआ था, तो 1947 में हुआ था। तो 2047 में हमारा जो भारत है उसको आज़ाद हुए हुए पूरे कितने साल हो जाएंगे? 100 साल हो जाएंगे। किससे? फ्रॉम ब्रिटिशर्स से, आ, मतलब जो अंग्रेजी शासन था उससे। Now the coming next 25 years will play a significant role in the success of India globally. The government of India has also turned the coming 25 years of country as the Azadi ka Amrit Kaal. ठीक है, तो हम हमारे जो कंट्री है उसको आज़ाद हुए हुए अभी 75 वर्ष हो गए हैं, तो इसी के लिए हम आज़ादी का अमृत वर्ष या आज़ादी का अमृत काल मना रहे हैं। दीज कमिंग 25 ईयर्स, मतलब अभी 25 ईयर्स और बाकी हैं 2047 होने में, have been seen by the government as well as the citizens of our country as the gaming changing era for our country. तो ये जो ये 25 साल हैं ये गेम चेंजिंग एरा है, मतलब जो भारत का जो भविष्य है वो पूरी तरह से बदलने वाला युग है। The government of India has came up with the multiple policies that will change the face of our country. तो जो गवर्नमेंट है वो भी नई-नई पॉलिसीज निकाल रही है जिससे जो भारत का दृश्य है, फेस है, जो उसका मिरर है वो पूरी तरह से चेंज हो जाए। ग्लोबली इन कमिंग ईयर्स, जो आने वाले साल हैं उनमें। These policies will surely make India a developed and most importantly a nation which is independent with respect to all needs in year 2047. तो जो इंडिया है वो इस तरह से विकसित हो कि दो हज़ार तक उसमें जो भी इम्पोर्टेंट चीज़ें चाहिए वो पूरी तरह से सम्मिलित हो या पूरी तरह से उसमें इन्वॉल्व हो। गाइज अगर वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। आपकी जो भी एक्सप्रेशन सीरीज़ आती है उससे रिलेटेड आपको ऐसे मेरे चैनल पर टाइम से पहले ही मिलते हैं, तो आगे भी आपके लिए ये चैनल काफ़ी बेनिफिशियल होने वाला है। आगे देखिए, I want to see India as poverty free, corruption free and all evils free in 2047। तो आगे मैं इंडिया को कैसा देखना चाहती हूँ, तो सबसे पहले पॉवर्टी फ्री मतलब जो गरीबी है वो हट जाए, जो करप्शन है मतलब जो भ्रष्टाचार है वो हट जाए, जो एविल्स हैं जो बुराइयां हैं वो पूरी नष्ट हो जाएं। I can see as the most prosperous country, मैं इसे एक बहुत समृद्धशाली देश के रूप में देखना चाहती हूँ। My vision for India in 2047 is a country where its citizens can breathe clean air. मतलब मैं पूरी तरह से उसको स्वच्छ देखना चाहती हूँ ताकि जो यहाँ के लोग हैं वो एक स्वच्छ हवा में आ, क्या कर सके, सांस ले सके। As we have seen our development in recent year India, और जैसे कि हम सभी रिसेंट ईयर में बहुत सारे डेवलपमेंट देख रहे हैं, ऐसे ही आगे भी डेवलपमेंट होते रहें। And India is destined to the super power in year 2047, और भारत 2047 तक एक सुपर पावर के रूप में उभर कर हमारे सामने आए। तो this is your important essay. मैं आपको एक दो ऐसे इस टॉपिक पर और प्रोवाइड करा दूंगी जो कि आपका अपने पैराग्राफ या एसे को लिखने में काफ़ी मदद करेगा। और भी जो टॉपिक्स हैं वो आपको मिल जाएंगे और आगे भी हर महीने आपकी एक्सप्रेशन सीरीज़ होती है, उससे रिलेटेड आपको वीडियोज़ यहाँ 101% मिलेगी। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, अपना सपोर्ट बनाए रखें। तब तक के लिए thank you so much, all the best for your competition, bye.